गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, एक नए टॉपिक के साथ आप लोग का फिर से स्वागत है। और आज क्या देखेंगे हम लोग, तो भारतीय उपमहाद्वीप में घटती हुई हिमालयी हिम नदियों यानी ग्लेशियर्स और जलवायु परिवर्तन के लक्षणों के बीच संबंध उजागर कीजिए। अब क्वेश्चन उठता है कि हिम नदियों यानी हिम ग्लेशियर्स के लिए हम लोग इतना चिंतित क्यों हैं? हम लोग बार बार सुनते हैं कि भारतीय सैनिक उन चरम स्थितियों में सियाचिन ग्लेशियर या बहुत सारे ऊंची ऊंची चोटियों पर पहरा देती है और जितने लोग गोली से ना मर पाते हैं उससे अधिक लोग उस ठंड बेरहम मौसम से मर जाती है, बर्फ में दबकर मर जाते हैं। तो, तो अच्छा ही बात है कि वो ग्लेशियर गल जाए, सूख जाए, ताकि भारत के जो सेना है वो न बच जाए, वो शहीद न हो। और पाकिस्तान से जो आतंकवादी आते हैं वह भी भारत में नहीं इंटर कर पाएंगे, क्योंकि सालों भर तो भारतीय सेना वहाँ पर मुस्तैदी से रह पाएंगे। तो कितना अच्छा बात है। लेकिन ये दूसरा, ये क्षणिक नज़रिया है। मैटर यह है कि हिमालय है तभी भारत है, हिमालय न होती तो भारत न होता। यानी हिमालय के कारण ही आज इतना सारा आबादी यहाँ पर और ये फलती फूलती जनसंख्या है। क्यों? क्योंकि हिमालय भारत का केवल यह प्रहरी ही नहीं, यह एक बहुत ही हाइट वाला विशाल पर्वत रेंज है, श्रृंखला है, और जिसकी हाइट दुनिया के, इसके चोटी दुनिया के सबसे बड़े और सबसे ऊंचे चोटी है। और यह कहा जाता है दुनिया में कि दुनिया में जो साउथ पोल और नॉर्थ पोल के बाद में और कहीं बर्फ़ है तो वही हिमालय। और जो ट्रांस हिमालयन रेंज है जिसमें आपका सियाचिन ग्लेशियर आएगा, काराकोरम आएगा, नांगा पर्वत है जो पाक अधिकृत कश्मीर में है, ये सबको मिला दिया जाए दुनिया का यह तीसरा पोल कहा जाता है। क्लियर है? तो बात हम लोग कर रहे हैं स्पेशल हिमालय की हिम नदियों की। क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि ज़्यादातर जो भी नदियां हैं भारत के, विशाल विशाल नदी, वह हिमालय से ही संबंधित है। या तो आप सिंधु नदी का ही नाम लीजिए, या ब्रह्मपुत्र नदी का नाम लीजिए, या गंगा, यमुना, घाघरा, गंडक, कोसी, बागमती, सतलज और सिंधु नदी की जो पांच नदी है कौन कौन? सिंधु के अलावा पांच, तो कौन कौन? तो झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सबके सब नदियाँ कहाँ से निकलती है? तो सारे के सारे नदियों का स्रोत हिमालय पहाड़ ही हैं। और हिमालय से बहने वाली नदियाँ कैसी होती है हम लोग पढ़ चुके हैं, यह सदा वाही नदियाँ हैं, यानी कि इसमें सालों भर पानी रहती है। ये और क्यों रहती है? क्योंकि हिमालय पर जो चोटियाँ है और यहाँ पर जो हिमनद, यानी हिमनद मतलब क्या है कि हिमनद उसको कहा जाता है जहाँ पर पानी बर्फ की स्थिति में हो और वह बर्फ, उस बर्फ का थोड़ा थोड़ा मूवमेंट हो रहा हो। और जो हिम नदियाँ यू आकार की घाटी बनाती है और जो नदियाँ भी आकार की घाटी बनाती है, ये हम लोग जानते हैं। तो देखते हैं, पृथ्वी पर जलवायुविक दशाओं में परिवर्तन प्राकृतिक एवं मानव जनित दोनों हो सकता है।
यानी नेचुरल और मैनमेड। किंतु वर्तमान समय में वैश्विक ताप वृद्धि यानी ग्लोबल वार्मिंग के कारण होने वाले जलवायु परिवर्तन मानवजनित कारकों का परिणाम है। जलवायु परिवर्तन के लक्षणों में हिमनद का पिघलना, समुद्री जल के तापमान में वृद्धि, समुद्री जल स्तर में वृद्धि, वर्षा प्रतिरूप में परिवर्तन। तभी तो कहीं सुनते हैं ये आजकल ही देखिए कितना अधिक बारिश हो रहा है और जब बारिश का सीजन आता है उस समय धूल उड़ती है। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की तीव्रता एवं बारंबारता, मानी कि जो साइक्लोन आते हैं वो अधिक तीव्र आएंगे और बारंबारता यानी फ्रीक्वेंसी वो बार बार आएंगे। वृद्धि और लीनो की बारंबारता में वृद्धि, जिस कारण क्या होगा कि सूखा पड़ रहा है तो कभी ठंडे के दिनों में अधिक वर्षा हो रही है। अल नीनो की बारंबारता में वृद्धि तथा विभिन्न भागों में चलने वाली गर्म लहर यानी लू और सूत सॉरी शीत लहर यानी जो ठंड के दिनों में प्रायः हम लोग टीवीओ में देखते हैं कि जो उत्तरी अमेरिका में आती है या भारत में भी शीतलहर का प्रकोप होता है, इन लोग सबके में वृद्धि हो गई है। और जलवायु परिवर्तन के उपयुक्त लक्षणों में प्रमुख एवं स्पष्ट लक्षण हिमनदों का पिघलना है, क्योंकि जो हिमालय है यह प्रमुखतः कहाँ है तो यह टेम्परेट रीजन में या इसको कहिए कि ट्रॉपिकल क्षेत्र के कन्वर्जन क्षेत्र में है। अगर तापमान बढ़ेगा तो सबसे पहले शिकार यहीं के हिमनद हो जाएंगे, क्योंकि यह हिमरेखा के ही आसपास होते हैं। अतः सबसे अधिक शिकार कौन है तो यह ग्लेशियर है, और जिसका प्रभाव भारतीय उपमहाद्वीप के हिमालय के ग्लेशियरों पर भी देखा जा सकता है। हिमालय प्रदेश में ध्रुवीय ग्लेशियर के बाद सबसे अधिक ग्लेशियर पाए जाते हैं, यानी कहा हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि हिमालय के जो पोलर इलाका है, पूरी दुनिया में दो पोल हैं, साउथ पोल और नॉर्थ पोल। उसके बाद अगर कहीं अधिक बर्फ है तो हिमालय के चोटियों पर है। यह लगभग तैंतीस हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है और इसे एशिया का वाटर टावर कहा जाता है, क्योंकि इसे लगभग छियासी लाख क्यूबिक मीटर पानी उपलब्ध कराया जाता है। ये हिमालयन ग्लेशियर एशिया की सात बड़ी नदियाँ याद कीजिए, गंगा, सिंधु, ब्रह्मपुत्र, सालविन, मेकांग, यांगटीसिकियांग और ह्वांगहो आदि नदियों को जल उपलब्ध कराती है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अनुसार हिमालय क्षेत्र में पाँच हजार से पैंसठ सौ तक ग्लेशियर अवस्थित है। सिर्फ उत्तराखंड राज्य में ही नौ सौ से अधिक ग्लेशियर उपस्थित हैं। अतः जलवायु परिवर्तन के कारण क्या होगा, भारतीय उपमहाद्वीप के हिमालयी प्रदेशों में के ग्लेशियर भी तेजी से पिघल रहे हैं। वैज्ञानिकों द्वारा प्रस्तुत रिपोर्ट के अनुसार आने वाले 15 से 25 वर्षों के भीतर ही इनमें से अधिक ग्लेशियर नष्ट हो जाएंगे। 1970 के बाद से हिमालय के ग्लेशियर लगभग 30 परसेंट तक सिकुड़ चुके हैं।
इनमें से गंगोत्री हिमनद 23 मीटर प्रति वर्ष की दर से संकुचित हो रही है। और गंगोत्री क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि यहीं से गंगा नदी का यह उद्गम क्षेत्र है। ग्लेशियर के संकुचन से हिम क्षेत्र के स्वरूप रूप में संरक्षित स्वच्छ जल संसाधन नष्ट हो जाते हैं। यदि इस प्रकार ग्लेशियर नष्ट होते रहे तो सतत वाहिनी नदियों का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। क्लियर है? और कुछ आगे देखते हैं। यह आप देखिए कुछ, यह हिमालयन रिवर सिस्टम का एक मैप है। हिमालय, यह हिमालय क्षेत्र है, इसको बड़ा थोड़ा करें, यह हिमालय पूरा क्षेत्र है। यहाँ पर तिब्बत का पठार है, यह पामीर का पठार और पामीर नोट यहाँ पर है। यहाँ पर देखिए सबसे पश्चिम में सिंधु, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज नदी। यह गंगा सिस्टम है। यहाँ पर यमुना, गंगा और घाघरा, गंडक और महानंदा जो पूर्व में निकलती है। फिर यह ब्रह्मपुत्र सिस्टम है। ये सब के सब कहाँ से नदियाँ निकलती है? तो हिमालय से ही निकलती हैं, हिमालय सिस्टम की नदियाँ हैं। फिर यहाँ पर चीन की कुछ और प्रभावित होने वाली नदी Salween river, Mekong river, Hwangho, और ह्वांगहो से पहले ये टिग्रिस, टिग्रिस रिवर नहीं, इसको कहेंगे यांग टीसी कियांग रिवर, जो चीन में अपना जल फैलाती है। ये सारी नदियाँ कहाँ हैं? तो सबका स्रोत कौन है? तो सिर्फ और सिर्फ हिमालय ही इन सब का स्रोत है। और यही कारण है कि हिमालय ही एशिया के लिए और हिमालय ही भारत के लिए प्रमुख स्रोत है। किसका? तो जल का। और क्यों? क्योंकि इस पर बहुत सारे जो बर्फ के रूप में जो इनके चोटियों पर हिमनदों में बर्फ स्टोर रहता है, जो गर्मी के दिनों में पिघलकर इस क्षेत्र में जल की आपूर्ति करती है। तो हम लोग समझ गए हिमालय का महत्व। अगली बार मिलेंगे तो एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आशा करते हैं कि अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।